ब्रिलियंट्स, अभी हम कर रहे हैं 7th Class के लिए एक्सरसाइज 5.1 और चैप्टर का नाम है Lines and Angles। Question number fourteen अभी हम करने जा रहे हैं। फोर्टीन क्वेश्चन में क्या है, आपको एक फिगर दे रखी है और इसके अंदर आपको अलग-अलग तरीके से आपकी समझ बढ़ाने के लिए क्वेश्चंस मिले हुए हैं, तो वो करते हैं। ठीक है। In the adjoining figure name the following angles, following pairs of angles. आपको इस एडजॉइनिंग साथ में लगी हुई फिगर से को देख करके इन Angles के पेयर्स के नाम आपको लिखने हैं। तो पहले हम क्या करें, हम इसको एक डायग्राम अपनी तरफ से प्लॉट कर लेते हैं। पहले क्या हो रहा है, एक बी डी लाइन है और ये है एक और लाइन B O D A O C. ठीक है, तो एक तो एक्यूट एंगल बना रही है और एक ऑब्ट्यूज एंगल बना रही है, वर्टिकली अपोजिट Angles का पेयर। ये पेयर एक्यूट एंगल है, ये पेयर ऑब्ट्यूज एंगल है जो कि 90 डिग्री से ज़्यादा है। अगर मैं इसको ऐसे ड्रॉ करूँ तो ये क्या कितना बनेगा, इतना, ये 90 डिग्री बनेगा। तो 90 से तो ज़्यादा हुआ ना, इतना पेयर ज़्यादा है। ठीक है, तो ये ऑब्ट्यूज एंगल है, इसकी ज़रूरत पड़ेगी तो तब करके मैंने ऐसे बनाया। अरे नहीं, ये तो फिगर के अंदर भी ऐसा है, तो मैं तो बीच में समझाने लगा था और ये फिगर में है भी ऐसा जो 90 डिग्री एंगल बना रहा है परपेंडिकुलर। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। ऑब्ट्यूज वर्टिकली अपोजिट Angles हमें ये बताने हैं, कौन से ऑब्ट्यूज वर्टिकली अपोजिट एंगल। तो जो ये वाला प-, अ, जो एंगल है और ये वाला एंगल है, ये वर्टिकली अपोजिट एंगल है, क्रॉस बना रहा है। इसको छोड़ कर, अ, इसके बाद इसका एडजेसेंट एंगल ये है, इसको छोड़ के जो नेक्स्ट इसका जो एडजेसेंट है, एडजेसेंट का एडजेसेंट वो होते हैं वर्टिकली अपोजिट Angles. तो ये दोनों एंगल एक्यूट है और जो ये वाला जो बच गया पेयर, एक तो ये वाला और एक ये वाला, ये दोनों के दोनों। तो मैंने नाम वैसे ये नाम आपको दे भी रखे हैं, नाम देने का फ़ायदा होगा अब आपको, क्योंकि ऑब्ट्यूज वर्टिकली अपोजिट Angles ये वाला और ये वाला है, बीच में ये लाइन आई हुई है, तो आप इसको नाम दोगे ए ओ डी।
फर्स्ट का आंसर होगा एंगल ए ओ डी। याद रहे जिस पर एंगल बना हुआ है वो बीच में हो, ओ बीच में है। Angle A O D and ये वाला जो एंगल इसका नाम क्या होगा बताओ जरा। इसका नाम होगा बी ओ सी या फिर C O B. Okay, second, adjacent complementary angles. Adjacent, adjacent मतलब आपको अब तक तो समझ में बिल्कुल अच्छे से आ गया ना, अगर नहीं तो आप पहले वाले जो वीडियो जिसके अंदर एडजेसेंट एंगल की प्रॉपर्टी है वो समझिए। जैसे ही ये, अ, प्लेलिस्ट पूरा हो जाएगा तो अलग-अलग चैप्टर्स के जो लिंक है वो सारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिए जाएंगे, तो आप उसमें अच्छे से समझ पाएंगे। तो प्लेलिस्ट तो है ही, प्लेलिस्ट में से जा करके देख सकते हैं एडजेसेंट Angles कौन से होते हैं। एडजेसेंट कॉम्प्लीमेंट्री Angles हमें समझना है कि एडजेसेंट कॉम्प्लीमेंट्री Angles कौन सा है। तो देखिए ये 90 डिग्री है, है ना, तो वो Angles जो कि एडजेसेंट भी हो और जिनका सम वन सॉरी 90 डिग्री हो। तो आप देख रहे हैं कि ये परपेंडिकुलर है ओ ई, तो इसका मतलब क्या हुआ, ये एंगल 90 डिग्री है, इसी तरीके से ये वाला एंगल जो है 90 डिग्री होगा। तो इन दोनों एंगल का सम 90 डिग्री होगा, राइट हुआ ना। इसका मतलब क्या हुआ, ये दोनों Angles क्या है, सप्ली, अ, कॉम्प्लीमेंट्री Angles है, एडजेसेंट भी है। ये वाला एंगल और ये वाला एंगल क्या है, एडजेसेंट है, और साथ साथ ये इनका सम 90 डिग्री भी है। तो इसका मतलब ये हुआ वो जो हमने हमसे पूछा गया है। सेकंड का आंसर होगा बी, ओ पर बना हुआ बीच में आएगा B O A and angle A O E are adjacent complementary, complementary angles. ठीक है, अब थर्ड पॉइंट, थर्ड जो इसका पार्ट है वो देखते हैं। Equal supplementary angle. Supplementary angles कौन से होते हैं जिनका सम 180 डिग्री हो। तो इक्वल सप्लीमेंट्री Angles 90 डिग्री वाला होगा। तो देख रहे हो आप 90 90 सप्लीमेंट्री, यानी कि जो दोनों के दोनों Angles इक्वल भी हो और साथ ही साथ उनका सम 180 डिग्री भी हो। तो ये ऐसा क्वेश्चन था भी यहाँ पर।
हम्म, ये किया था हमने। क्वेश्चन नंबर जो आपने किया था फिफ्थ, कि वे Angles इक्वल भी हो और सप्लीमेंट्री भी हो, तो वे कौन से थे? 90 90 डिग्रीज का आंसर आया था, है ना। तो यहाँ पर 90 डिग्री वाला देखना है। आप देख रहे हो कि इनका सम, ये वाला जो 90 डिग्री है और ये वाला 90 डिग्री है, क्योंकि ओ ई परपेंडिकुलर है बी डी के ऊपर। तो इस क्वेश्चन के लिए इक्वल सप्लीमेंट्री Angles, एक तो ये वाला एंगल हो गया B O E and E O D are equal supplementary angles, ठीक है। Fourth part, unequal supplementary angles. तो ये तो इक्वल वाले हो गए, स्ट्रेट लाइन के ऊपर बना रहे हैं। अब अनइक्वल के केस में ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, इन दोनों का सम कितना है, ये और ये 180 डिग्री है ना, क्योंकि स्ट्रेट लाइन पर बने हुए हैं, तो ये सप्लीमेंट्री है। लेकिन ये ऑब्ट्यूज है, ये एक्यूट है, तो ये दोनों इक्वल तो है ही नहीं। तो आप लिखेंगे एंगल, इस एंगल का नाम B O C and angle, इस एंगल का नाम डी ओ सी, जिस पॉइंट पर बना हुआ है वो बीच में, इसका नाम आप सी डी ओ नहीं लिख सकते, बिल्कुल भी नहीं, बीच में ये या तो सी ओ डी या D O C are unequal supplementary supplement <laughs> M E N T A R Y supplementary angles, गलती हो गई ऊपर, S U double P L E M E N T A R Y, okay. तो ये हो गया। अब है फिफ्थ पार्ट, हमें, अ, पता करना है एडजेसेंट Angles जो कि लीनियर पेयर ना बना रहे हो, ऐसे एडजेसेंट एंगल जो कि लीनियर पेयर यानी कि 180 डिग्री ना बना रहे हो, दोनों एंगलों को जोड़ करके एक स्ट्रेट, अ, जो दो अनइक्वल, जो अनकॉमन आर्म्स है, दो एडजेसेंट एंगल जिसमें अनकॉमन आर्म है, उनको प्लस करने पर, मतलब उनको सीधा कर, वो एक सीधी स्ट्रेट लाइन ना बना रही हो। जैसे कि देखिए अब ये वाला एंगल बी ओ ई और ई ओ डी, ये तो हुई कॉमन आर्म दोनों के अंदर, इस एंगल में भी और इस एंगल के अंदर भी।
इस एंगल में और इस एंगल में, तो कॉमन आर्म दोनों में तो आ रही है ओ ई, और जो अनकॉमन आर्म है ओ बी एंड ओ डी, इन दोनों को मिला दो तो एक स्ट्रेट लाइन बन रही है। तो ऐसा ना हो, यानी कि लीनियर पेयर ना बना रही हो, एडजेसेंट हो, लीनियर पेयर ना बना रही हो। तो ये वाला ही आपका आंसर हो सकता है, एक तो ये वाला एंगल और एक ये वाला एंगल, ये वाला। तो इन दोनों को जोड़ो तो 90 डिग्री बन रहा है, लेकिन लीनियर पेयर नहीं बन रहा, तो ये आंसर हो जाएगा फिफ्थ। तो ऐसे तो कोई कितने ही हो सकते हैं, जैसे अब एक ये वाला एंगल हो और एक ये वाला एंगल हो, है ना, इसी तरीके से ये वाला एंगल हो और ये वाला एंगल हो, इसी तरीके से, हम्म, हाँ ठीक है। तो ये इस तरीके से आप इनको दो आपके आंसर हो सकते हैं। तो मैं अभी एक ही लिखना है, एक ही पेयर लिखना है, तो वो एंगल होगा एक ये वाला एंगल और एक ये वाला angle, angle B O A and angle A O E are adjacent angle that do not form a linear pair. ठीक है, इसी तरीके से ये वाला भी आपका आंसर हो सकता है, अगर ये वाला और ये वाला ले ले हम, ओके, ये वाला और ये वाला ले ले हम, डन। और चलिए और ज़्यादा क्यों कंफ्यूज हों। ओके, तो होप सो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। और आपको करना है लाइक, आपको करना है सब्सक्राइब, आपको करना है बेल आइकन के बटन को दबाना, आपको करना है शेयर, आपको करना है कमेंट, क्योंकि ये सब आपके लिए ही है। Okay bye, thank you again for watching your own video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कोई ट्राई दीज अगर इसके अंदर है तो वो करेंगे, तो है कोई ट्राई दीज देखते हैं। एक ट्राई दीज आ गया, ये वाला देखेंगे, ये तो सारा प्रैक्टिकल टाइप में ही है, आपके आसपास देखना है, कुछ और है देखेंगे क्या है इसमें। और एक ट्राइदीज ये नज़र आ रहा है, ये है, तीन ट्राइदीज हो गए ये, और अरे अरे, इसके अंदर तो बहुत सारी प्रॉपर्टीज आएगी, तो इनको करेंगे हम। Okay bye, thank you again.